गुझरात में तो हलात कराब हों गुझरात तो लगता थो को करी तो उनने का अगर हमने हाथ उठा दिया तो हम जेलू मजाएंगे तो इतनी बड़ी देशत गुजरात में हैं और साथ गाउं की जमीन वहाँ पर एक लिए भी वह के रिलाइंस को दी वहाँ पर आम होता है उस जमीन में पैदा और आम की खिती करने के लिए साथ गाउं की जमीन रिलाइंस को दे दी अभी कुछ गाम की जमीन वहाँ पर अडानी गुरूप को दे जा रही कोई सुनवाई नहीं है कोट में में किसान गए कोट से वहां से जित्ते हैं आई कोट से सुप्रीम कोट में और जजु का हाल आप आप देखो कि जिस जज ने फैसला उनक गुजराप दिया जब डबल बैंच में तो एजब डबल भी हैंने में तो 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 उनके खिलाप फैसले जा रहे था कोई आना चाहता था तो आबू रोड वहां से राजस्थान में पड़ती है गुजरात के लोग बगेर जंडे के बगेर उसके अगर दिल्ली आ रहे हैं तो वह आबू रोड से ट्रेन पकड़ते थे महा से बसे पकड़कर जब दिल्ली आएं यहां पर वहां पर जाकर देखिए गुजरात पूर्ण रूपसे पाबंद है गुजरात अगैन तो पूरा यह जात करवाना पड़ेगा यह आला कोँपर मज़दूर अजात्थि नहीं महां का जो किसान है वो देसत में पूर्ण तो यह आलात पूरे देश बरके हैं और गुजरात तो पूर्ण रूप से इस्टेट एक किसम से खतम इस्टेट हो चुपाए हूँ महाँ पर बोलने की कोई आजाती नहीं है महाँ परदर्सन करने की आजाती नहीं है महाँ पर जब हम गए तो पूरी दुकान ने बंद करवा दी गई पूरे चोराएं बंद करवा कर राखे गए और भीड को आने से पूर्ण रूप से रुक्या गया मिठी नहीं है यह आलात गुजरात के हैं तो गुजरात दो बड़े नामों से जाना जाता है गांधी का गुजरात और पटेल का गुजरात और किसी भी बड़े आन्दोलन की जो नीव है वो गुजरात से पढ़ी किसान आंदोलन की अगर बात करें तो 12 डोली से सर्दार पटेल जी ने एक बड़ा आंदोलन एक संगर शुरू किया मात्मा गांदी जी ने नमक सत्तागरे किया और पूरे देश को और दुनिया में आज भी गांदी जो है सब के लिए एक प्रेड़ना स्रोत रहें और गांदी जी ने प्रेड़ना दी कि इंसात्मक रूप से आप जो है बड़ी से बड़ी तागत के खिलाब भी खड़े होकर लड़ सकते हैं तो क्या आप दूसरे गांदी की आवस सकता है गुजरात में संब्सरें तर्फ्स के नाम को बदला जा सकता है तो गुजरात में हार्चीज संब्सभ वै're आश्रम साबत होती के जाने के बाद सरदार बल्लम भाई पटेल के गाउं गए उनका पूरा घर देख्या मासे और जाली उसके बाद में बाडुली गए जो आंदोलन अस्तल था जो आश्रम था उस आश्रम में गए वहाप बठे उस जगह पर उस रूम में बठे मासे सारी च अस्तल है आप अंदोलन को रूप अंदोलन वहां के लोग को करना पड़ेगा पूरे देश के मुख्यदार से गुजरात को जोड़ना पड़ेगा नहीं तो गुजरात के किसान की सबसे पहले जमीन जागी और यहीं गुजरात मोडल है जो गुजरात मोडल को ले आने की ब तो आप पूरे देश में एक्सपोज करने का काम करेंगे किसान पंचात में बिल्कुल पंचात करेंगे और पूरे देश में जाएंगे गुजरात में फेर जाएंगे गुजरात में फेर पंचात लगेगी आप पबलिक इमिटिंग गुजरात में करनी पड़ेगी और जुम् मुंबई के लिए आई स्पीड ट्रेन निकाली महां पर किसान संगर्स करते रहे पूरे देश में एक नियम है कि चार गुणा माउजा में लगा लेकिन वह स्टेट का लोग कुछ और है महां उसको दो गुणा कर दिया गया है उन किसानों की कहीं सुनी नहीं गई दूसरा एक रुपाय मेटर जमीन देगी तो किसानों का कहां से बला कर पाएगी ये बात बिलकुल आपके सही है और इसको आप किस तरह से आगे इस लड़ाई को लड़ने के लिए लड़ाई लड़ी जाएगी पूरे देश मेलड़ाई जागी इस तरह से बड़ी कमपनियों को जमीन दी जा रही है ऐसे ही लखनाउ में लखनाउ में जो एरपोर्ट है उसकी जमीन अडाने को दे दी गई और यह कहकर दे दी गई कि 1942 में जब अंग्रेजु का राज था उस टाइम पे जमीन अधीगर्ण करी गई तो इन कमपनियों के खिलाब लड़ाई लड़नी पड़ेग और लड़ाई लड़ दी पड़ेगी बस एक आखरी सवाल एक गटना राजस्तान में हुई थी और आई का आज ब्यान आपका पिछले दो दिन से और टिकेट साब ने कहा है कि हम इन बच्चों को जो है बठका के ला गया था हम कोई कारवाई नहीं चाहते तो उस संबंद म हाँ कोई करवाई नहीं करेंगगे पुलिस परसासल को भी काजेंगों कोई कारवाई नहीं करने केश से खतम हो वो चे कोट्स को और राजा रामिर वे हैं उनके परीवार से उनके मिल और पूर्ण रूप से एक समजोत्य आधार पर कोई कोई पच्चों से कोई माफी या कोई डंड कोई उनको नहीं उनको पीस्फुली वे जाएं अपना काम करें अपनी पढाई करें और यह हमने उनको का आथा राजिस्था दूए